उदेपर वाटी के गुड़ा गोर्जी में व्यापारी से हुई लूट मामले में 5 आरोपी हुए गिरबदार उदेपर वाटी विदान सबाद 6 के गुड़ा गोर्जी में व्यापारी राजंदर गोयल पूत्र संकलाल महाजन से हुई लूट मामले में पुलिस ने कारवाई करते हुए लूट के मामले में पांच आरोपियों को गिर्बदार किया है व्यापपारी की आंख में मर्ची पाउडर डाल कर 90 जारोपिय से बरा बेग लेकर फरार हुए थे आरोपि वहीं गुड़ा गोरजी थाना दिकारी वीर सिंग गुजर के नेतरतों में आरोपि के खिलाप कारवाई करते हुए आरोपि को धर दबोच लिये है इस दोरन आरोपि कफिल सर्मा उर्फ देव पूतर हरी राम सर्मा बाय निवासी वहीं दूसरा आरोपि विकास सर्मा उर्फ विक्की पूतर रमेश ब्राह्मन अडूका चिड़ावा का रेने वाला है वहीं तीसरा आरोपि अमित कुमार सिरिचन जाट शिंगनोर निवासी वहीं संदीब कुमार किरोडिया पूतर पपूलाल मेगवाल बाय निवासी वहीं लक्षमी चंद उर्फ आजाद पूतर अजित कुमार जाट बराला सिकर जिनको पुलिस ने गिर्बदार कर लिया है इस दोरान पुलिस की टीम में कारवाई में सामिल थानादिकारी वीर सिंग गुजर बंसिदर एसाई रामसंदर एसाई कांस्टेबल स्यामलाल कांस्टेबल हर्क रेंदर कांस्टेबल संपत कांस्टेबल भुपेश कांस्टेबल संदीप ने आरोपियों को दबीश देखर गुड़ागोड जी के व्यापारी राजिंद्र गोएल के साथ में कोई लूट की बारदात हुई इस पर प्रकरण सेंख्या चार सुततर और अबलिक बाइस पंजिवद किया गया था इस प्रकरण में हमारी टीम के द्वारा जिसमें साइवर सेल की मदद पुछ अदकारियों का निजलेशन के बाद में शगन जांच करके हुए और अभी पांच आदमियों को गरभदार किया गया है जो पांच मुल्जिमों को गरभदार किया गया है उनके नाम है कपिल सर्मा और देव पुत्र हरीराम ये निवासी हैं बाय पुलिस्थाना नवल्गड दूसरा मुल्जिमें विकासर्मा और वित्थी अंडू का पुलिस थाना चड़ावा का रहने वाला है तीसरा मुल्जम है अमत कुमार पुत्र स्रीचन जाती जाट निवासी सिंग्नोर पुलिस थाना गुड़ाबोर जी चोथा मुल्जम है संदीब कुमार करोडिया पुत्र पपुलाल ये वायकार रहने वाला है जो थाना नवलगर में आती है पांचवों मुल्जम है लक्ष्मी चंद और फाजाद सनौप अजीद कुमार ये 89 पालडी पुलिस थाना बलारा जलासी कर इन पांच आदमियों को इस मुकद में गरबदार किया गया है आज नेले में पेस करेंगे और इन मुल्जमानों दुवारा जिले तथा राज्तान में और कहा कहा बारदा थी गईए इसादम पूस्ताश जारी है स्थाना बलारा का रहने वाला है जो इस पूरे घटना करम को रैकी करके ब्यावसाई कब दुकान से जा रहा है कहां उसका घर है उससे पहले उन्होंने चार दिन रैकी की है और रैकी करने के बाद में अपने टीम के साथ ये लोग आए हैं दो बाएक पर और उसके बाद में कितने रुपेग लूट थी सर ये नप पहजार की लूट बताई है बाकी के अभी अमसंदान जारी है इनसे जो लूट कि राद से वो वरामत करनी है गटना में प्रियुक्त वाहने वो रिकवर करना है और आगे इस तरीके की और भी कोई के अगर बारदात की है तो इस मामल में सगन अमसंदान जारी है